असलांव ऐकोनाजरेन तुसरेदिपूर सवेयल रंगाइशा क्या हाल हिंनों ठीक ठाख तमाम मेरे भेनी तमाम मेरे मामा तमाम प्यारे पेरे बच्चियां त hit है लिया तमाम मेरे प्यारे प्यारे दोस्त भाई सब को अक्सा गुर्ड मॉर्निंग और ची आया को जी बिलकुल सवेज थी चुकी है और यह किन तुसा और तो है ना अच्छा वैसे ता वह सरे बच्चे आ जिनाब को समर केंपर चल देपन और सवेज से ना रुटना जी आज चुटी ना मिली कुझ इस सबक याद न कीता और में को आज जीने मौनिक शो न कीता बिलकुल यह हाल हो ने थीया किसा आप भी छुटी नी मिल दी पए हो अच्छा आज मैं गाल करेशा क्योंकि आज सब बाजे टाइम बहुं सरे चीजा आपने लाइफ ज़ा भू अच्छा को बिलकुल भूल वे दे हैना बादिश यहाद आदे है ओहो इतकम अमाने मेरे जिमे लाया ही ओहो कुकर बंद करना ही ओहो सालन चल गया थीन दे अक सावकार्टी में थीन दे चायदा पाणी रखेने और असा बहुं बहुं ने थे और बादिश गाली दे बाद स सुनावनें ना ओल एदा सुनावनें थे कि देख चिको धोना भी तुसा है अच्छा उने इलावा बादे टाइम में थी कि ऐसा आपड़ा रोल नंबर भूल वेने हैं वालाकि एक्जैम दिवारा इचासा डेली पेपरें बहुं ने पेना डेली रोल नंबर साला तहरीर कर वगरा इंदे इलावा एहम गुफ्तगू भूल वेने हैं वाकियाद भूल वेने हैं मैं थे कुछ चीजां भूलना वैसे जरूरी वी है बादे टाइम मैंसा कुछ चीजां याद करके हमेशा कुड़े राने हैं इसको अच्छा कुछ भूल नो लेकिन हार गाल नहीं भूल वेसे तो तवाल बेगम बेनास थी सकते हैं को शादी दी साल करा जिरको साथ हैं वह याद रखना जरूरी है प्या अच्छा अपरे दोरिच के सा काबलियत एह है के जड़ा बच्चा है ओँ जहीन हो यानि कुछ यादाश चड़ी हो वह उन ही तेज होने चाहे दिए और इ प्रक्तिस और ट्रेइनिंग नालसा इंकाबल बनेने कि अपरा काम करें इंते या ताकत वर भर नें थे इवे ही जड़ा सादाव दिमाख एप्या ओवे पठे बिये तरह है इक वी असाइं काबल बना सकते हैं और अगर असा कोच चीजां ते अमल करू और जल्दी जल्दी में रसां तौको कि क्या क्या चीज़ा हैं कि सारे दिमाख जड़ाए शार्प थी वने तेज थी वने और असा कुब और सारे चीज़ां जड़े जड़े हैं अक्सर दोस्ताने नंबर ही भोल वे ने थे आपना नंबर बादे टाइम लोगा कुछ नहीं या करना के कि पहले तो अपने जड़ा दिमाख एको बहतर घज़ा परोवाइड करनी है थे किसा हमेशा घज़ा दिगा करने ज़िए कि सादे पैसे के बदाम खाओ और इन्हें आखावे ले कि अखरोड खाओ ओ वी जरूरी है तुसरे इटासी अखरोड बेलकल दिमाख दे श सरे कि फुर्च लाहिये तो उड़ा थी ने इंदे लावा जिरेके सब सुनने हैं के जिनावजी नारियल टेल हे नारियल टेल इस्तमाल करना चाहते हैं इस्तमाल ज्याद़ा करना चाहिए तो वी तर्दिमा खास बहुत ही बेटर है अच्छी कर अले मनफी सोचा तू दूर रहो अक्सर अश्या जड़े हर वक्त मनफी सोच असारे जहने चलाने थे के घुद्कारीं कुछ लोग करें राइंगे शिक्वे करें राइंगे खीक करें राइंगे तैंस युद्धी तेना वी तो जड़ी माख कर दीओ मुतासिर धिदी है अच्छा इनि इलावा वर्जिश करने चोई थी जैन्डूजी बाडी दी वर्डिश करेंजे ही हिंद की फिलकी अडिम देह जरूरी है दिमाघ घेजम की फिलकी खेयरा वह हुं ही जरूरी है अचाके तोले ज़िए दिमाघ विध जोड़ा जासे बाभा रहा हुए तो अधर इंपोर्टेंट चीज़े एहम चीज़े घर जो से जिल आंदे हो जिता जी जड़े महाल वे तुसरा रहा दे उसा रहां दे उसा उता हार चीज़े तर्तीब डाल होना बहुं ही जरूरी है इन्दे नाल वी तो लिद्माग ते अच्छा सर्पूने जिल महाल साफ सुत्रा हो सब्सक्राइब कोई भी जगह होए कोई प्लेस होए कोई खामान दी जगह अगर साफ ना होए ते वाल सारे जहन ते कितना बुरा सर्पूना प्यांदे और अगर साफ होए ते बड़ा सुकून या महौल अच्छा लगदा प्याओने थिया इमें ही अपनी नेंदे दावी खास है रखड़ा बहुं ही जरूरी है यानि के वक्ते समरे थिया वक्ते उटने थिया गैजिट्स पढ़े रखने थे यानिकरे मुबाइल फोन हैं तो अले जिए सेल्फ फोन है जिको हर चाह के बेटे होने हैं राद दे टाइम को आवाइड करने थिया वाल तसा पी जिना दे सेल्फ दे हैं बनल झानुत ज्यादा जाने हैं और जि जिए खन पेशंदे और डिखन इस में जुब परिंस्पल हैंन गौर्मट घर्स कॉल्ज ऑफ टेकनालेजी लिए ऑफ स्विज्वर्म उन पर होशान दे अक्सा गुड मॉनिंग और जी आया को क्या है जहीन तरीन लोगों वाकिय उस्ताद होने थे जहीन का तो कुछ नहीं कह सकते है बस ये है कि उस्ताद का जाहिर है कि बड़ा रोल है माश्रे में एक उसकी तामीर में तो उस लिहाँ से हम कह सकते हैं कि जैसे एक बैक बोन होती ह है हरीर की हड़ी की हैसीत उस रागुंद को वह बन कर राए कर कोंपी तामीर कर रहा है तो उस लिहाज से उस फार कर जो और पिर यह फिर्ड़ाइशन तो इसको का जाता है प्या मौलमाना पेश है तो वेस लिहाजरे को बैयादू है के एक नैशन को भी बलकुरें थे और वाके जहीन तरीन लोग तहें नहीं हैं थे, सारी नेशन को वह कौम को सवार देनें थे, कई मकाम ते पजा देनें थे, हाला कि खुद उठे ही रहे हैं थे, इस चीज बड़ी आज में दे जरूर गाल करें सा, उस्ताद उठे ही हो देते हैं, लेकिन अच्छी पोस्ट चल अच्छी आवाज़ गीत और देखो कि में जादू जगेन सवे सवे नार टाहीर जफर हैं हो शामदेद गौर्मानिगार जी आया को क्या हले रहे हैं बहुत ठीत अल्ला का शुकर चिक्टार अलम्दोल्ल्ला अच्छा रहे हैं इतने से ठार हैं गयो आज में एसे पहले भी अच्छी आज में एसे प्रोग्राम पर शाख रहे हैं जाज में एक एक बार मुल्द एक परीद बद्द भीक्राद आख जब देख ऑधेन एक फुछ उड बार आज में प्रोग्राम हुआ तो मैं एहां परा के प्रफॉर्म कर चुका हूँ इंग जबर दस्बर दस्बर द अब तो है गोर्मेंट जॉप मेरे इजुकेशन में उसे परली निशाद गूर्प ऑफ स्कूल से मेरा तालोग एचार पांच साल यहाँ पढ़ा यहाँ फिर अब जो है अब जो है ना गोर्मेंट सेक्टर में हैं अचा यह अचार शॉक चलता पर यह वाकर पर फेशनल तो है जो आए बंड़ा यह वाकर विशाद ही एक रांद पांच से अब जोड़ जल्दी रिकारण कुछ कि शुग अब जर्दीर पर्लीं करता हूं का इस अचार्मा परोडों पुछ क्रीप और गौर्में परली करता हूं जोच तो तो खुद अपने गाने गाने करेब करूं नो इन थे प्योज़ जोओता है। इन आप अपने उपता है। ऐख दिर समय वोगर्मेश भी जरे भी जाएं आप पर हमेगा ओया बदो कि अपने चाहिए। जोगर्ज़ होता है। जोगशा जोगा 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 है। आपरे तालीम और दोरे तालीम देहुला दसे सो क्या है कुछ था को भी दसे से वन जाए जखरीग नस्टी मुलतान से में उर्दू किया था और उसके बाद एंफिल की है उर्दू में पढ़ाकु स्टूडेंट हावे बहुत ज्यादा पढ़ाकु नहीं थी मैं अगर अपना स्टूडेंट लाइफ वो याद करूँ नहीं वैसे बस अच्छी थी अवे स्टूडेंट हाँ मतला उस तरह नहीं जैसे वह बहुत बुक व कॉलिज लाइफ में भी स्ट्रेज सेक्टरी रही इसी तरह से जक्रीज उनस्टी में जब मैंने दो साल पढ़ा वहां पर मजलिस एकबाल के नाम से हमारे उर्दू डिपार्टमंट में एक यादि के वो जो वड़ड़ा पन वो वाले चीज़ में नहीं देपार्टमंट के कुछ सलाह था है अच्छी बेटर रही हो अपने जमारे में जब कर रही तो इस तरह की चीज़ों में जो है वो अच्छा असा जिल गाल करेने हैं ये पैरेंट्स आगव साड़े होने असा अपने जमाने वेचे तो पत्त है कितने अच्छे स्टूड़ा इंटाब है असा ब निकल वे दिए और बच्छे पुछ दें ते मैं ते मुझे नहीं पता यार अपने टीचर से पूछना था किते आपने पड़ा था है है इस सवाल बड़े बच्छे ने जहने चाहते है और इनार ही नाजरीन बिलकुल चल देवेगे छोटिये ब्रेक ते ते ही नवे साइना कि वेल्कम बैक नाजरीन खोश शाम देद आख सुता को सवेल देरांगे चाहर गाल थी पर यह जहीन लोगां भी और जहीन तरीन लोगां में चुछनाब जी हैक बड़े परस्नालिटी हैं तुड़े कि आजकर शामिल थी चुक हैं थे मैं आजकर आजकर ट्रेंड आगे थ बढ़ सारे लोग बड़ाख दैन लाड़ लागें थे और बड़े खुबसुर्वत, अलवच बड़ सुनाबरा भड़े और लोगाने दिल मुह घिने थे मैदे बाद में ताइम और बग़ 스रा लोगे भी त्र टैंच्ना में जे लिछेवत हैं खानादे मैं थे में दैदे जी बिलकु इन्टेमसिनल मोटिवेशनल स्पीकर हैं पे हम ताहिर हैं पे खोशाम देद गुर्मानिग और जी आया है वाकि लख पकते हैं ना यकिन और जब प्रोसेसिंग चल रही होती है माइल के अंदर तभ ही इनसान की जबान के ओपर अलपाज आते हैं आप जैसे दो घ जाने में पॉट हैं जाल में जाता हैं जाल में ऊपकता हैं तरह हैं तरहें जाल मौकण हैं जाल मौकब भूल जाइस घरिज़ बना पोच किनो यारो फिलाँ डेट फिलाँ अकसर घलत ही बोलें थे अगर एहम मौका नहीं होगी यानि किया मेरी 14 अगर से यहाँ चाहिए अगर ऐसे दीवेज होगे था तो अगर वेडिंग अनुवर्सी तो सहा लगता कि लेवी न भूल सो कुछ एहम दे होने थे इंदे लावा रोल नंबर है फोन नंबर है रो आप्राइवन के फोन नंबर लोगों को याद नहीं होता और थेरो ठहरो ठहरो मुबारच लेकर देसे सूँ यारे इस सिचुएशन एक असाफर जहन को किया इसास कर सकते हैं आईशा एक बहुत इंपॉ का इसके इसके साथ होग इंफिमेशन इन इन इमोशनल इटइचमेंट वो लॉंक टम मैमरी में अनवर्ट हो जाए ऐगा अगर Yet कैसे इसको मैं मिसाल साap suitable मेर का इन रवी एक मेर और सभ्साम रे सामने इा इया जंदुगी के अंदर और अच्निं ने बज़े अपना नाम ब अगर मेरे पास रीजन हो किसी चीज को याद रखने की तो वो लॉंग टर्म के लिए मैं याद रखूंगा इसका एक और तरीके से मैं आपको बताता हूँ मिसाल के तोर पर कोई शखस आया यहां पर आकर बैठा और यहां पर जैसे मैं अंटर हुआ तो आप ताहर मुझे नहीं पता है क्या रीजन होगी बट कोई स्पेसिफिक एक पॉइंट होगा इसकी वज़ा से एंकर हो गया इस एंकर एक वर्ड यूज करते हैं माइंड पावर कि माइंड इच आगे कि ताहिराने के लिए कोई एक एक एमोशनल अटैच्मेंट यह रीजन रिक्वाइड होता है और उसके बाद कोई भी चीज हम बहुत आसानी से आद कर सकते हैं यहां बता है मैं एड करूंगी एक बात शाहरे के टीचिंग से है वास्ता तो मतलब कि आप से चले गए फिर वो स्टूडन्स कभी आप से मुलाकात हो तो वो क्लास में अब कई तरह के बच्चे होते हैं जैसे आपने बात की नहीं के साथ हम उसको प्नेक्ट कर लेते हैं उसमें हैं वो जो कुछ जहीन हैं वो अपनी जहानत की वज़ा से कोई बच्चा अच् है जहीं होता है मेडियोकर आम तौर पर भूल जाते हैं एक और बात मैं यहां पर जब बिंग एडिकेशनिस्ट मैं आप बिंग वर्केशनिस्ट मैंने डारेक्ट स्टूडन्स को नहीं पढ़ाया वट मेरा काम ज्यादा टीचर्स के साथ रहा है किसी भी बच्चे को उसके नाम से जब भी बुलाया जाता है इसको एक गुड फीलिंग होती है उसके अंदरी मैं फर एक्जामपल मुझे कोई अगर पांच सो लोग जा रहे होंगे कोई ताहिर की आवास पीछे से लगाएगा ना तो मैं यकीनन उन पांच लोगों में होंगा जो पीछे मुड़के रीजन मेरी एक emotional attachment इस नाम के साथ है और दूसरी बात क्या होती है जब आप किसी को भी मैं आईशा को आईशा के नाम से बलाऊंगा और आईशा को मैं कहके बलाऊंगा मैं मेरे लिए 50 हो सकते हैं आईशा शायद एक हो सकती है तो एक नाम के साथ emotional attachment होती है और ये feeling किसी को पहुंचाने के लिए जरूरी है कि मुझे उसका नाम याद हो और फिर इसके क्या होता है एक हमारा emotional linkage डिवालप होता है हम जब color brain communication की बात करते हैं या NLP की बात करते है mind sciences की तो हमारा नाम के सब सब से identification level के ओपर हमारा इससे connection होता है मुसलिम है as a Muslim एक मेरा identification level है मैं काहर हूँ मेरा एक identification level है मेरे वाले साब का नाम मुनीर है मेरा identification level है मैं for example मुलतान से belong करता हूँ मेरा identification level है मैं 6 channels देख रहा हूँगा कहीं मुलतान की news आईगी मैं अचानक रुख जाऊँगा क्योंकि मेरा कुसके साथ एक attachment है लिंक है similarly आईशा ने पूछा कि हम अपनी माइन को sharp कैसे कर सकते हैं without reason जितनी भी चीजें हमारे जहन में होंगी वो काड़कबार है जैसे हमारे घर में कोई भी एक चीज होती है मिसाल के तौर पर वो बहुत पुरानी है लेकिन वो मेरे परदादा की निशानी है मेरा उसके साथ reason है तो वो मेरे लिए एहम है मेरा बच्चा होगा उसको नहीं पता होगा कि हिस्ट्री क्या है वो उठागे उसको फैंक देगा उसके लिए काड़कबार है हमारे दिमाग में बिल्कुल इसी तरीके की चीजें होती है जो खुद्रो पौदे होते हैं वो अगर खुद्रो है तो वो किसी काम के नहीं है अगर उसके साथ एक reason specifically हम जोड़ दें मुझान सा बता की, मैं जोड़ला क्या इससा डाही बेड़ी में हमें अगर जैड़ार्य ली तुद्रो है विल्टे नहीं आख और ल बग वो मेरा नहीं है से ड़ेा का श्मीद्रे मैं एक्षा अवищबार्यने है यह aos प्संद हो अचाम को हमें मेरा में एन आखे,माम आखे लेकिवा में राव ह 그러면 ढॉम अगैने पहुर कोईते है ना थीना हम भी अग. जोपरset थाम मेरे मिरे गेस्तारbia टो भश्याजा है आईशा हम आजए गाधे उस्मा एंधें हैं हम आपसे पछाड बहुड़े हैं कुई इमोशनल लेवल रेलेशनिशिप हो और्य जब तक बाल Kings का पैटर्न की बैकर नहीं संगे मुझंता है अज आड़े सानब में एच्छ पाई सब्सक्तुशनय तक तक हमारे उज्यौन है उस्वय का व Ils कुई पाई तक हूं स Efendimiz झालनीशनल नहीं बना उसके साथ मैं बहुल जाऊँगा. अगर मेरा किसी भी नजम के साथ, किसी शेयर के साथ, किसी चाहर लाइनों के साथ, मेरा एक मेरा में इक एपनीक्शन बन जाएगा, हम बहुत सारी ऐस्की एक उपड़ते हैं, मेरी स्टोरी इसके अपने लिए जाने तो वो हमें आद रहे हैं यह आदा आदाना पर जाना हूँ नहींरा बादा हमें परफार आदा इस पता हो जैंड़ में वास्टेसे नहीं बॉद्धे कि कि अ वह लिए काले को बाता हो थे कि अदधा कि अनधा हैं भूरे इसमय तो इसमें अगर किसी आगे बेंच पे वेठे वे इसी दोस्त को कोई बात कहनी होती थी और मन में आरी होती थी ना तो एवेंचली वो मुड़के देख लेता था किसी भी रीजन से वो देख लेता था पीछे कोई है चीज़ जब फिर मैंने माइन साइस को पढ़ा जब मैं इ पर दिमाग तो बिलकुल एसा है और यह है अर इनसान के गर्द एक मैगनेटिक फील्ड है उस मैगनेटिक फील्ड के थूँ अगर मैं किसी के साथ बैठके बुरा फील करा हूं मुझे अच्छा नहीं लग रहा है उसके मन में आ जाएगा ठीक ली आजएगा कि यह सही नही और दौरा लूज करता है और फेल को शूजरा है यह शार कर यह जलोड पर ठीकों में आने आनीड वा तूंत वर उसमाइय को भील धनी को ख्तरिएग कि अवहिता है और एंड आप एंड तो कुछ करना ही है ना वाक्त मुदाखले अच्छा भई कुछ करते हैं हम लोग वाकिए में भी होने ना पैरेंट्स है लेकिन बस जाहिर है कि ये जो हमारा प्रोफेशन है ना इसमें बड़ी ये रिस्कॉंसिबिलिटी है इसमें आपको समझ लें कि ये होले करें नहीं आप ना बड़ी उसे हिए रचिए रचेहर जो वहारा है तो आपको बड़ने कि पैनारा चीज करने करते हैं गया है अयह कि तेटिचर बड़ना असान है पढ़ाते वे आप जो आपका मज़ा आरा होता है आप स्टूडेंट्स के साथ आप बिलकुल आपकी फीलिंग आप अपने आपको यंग फील कर रहे होते हो तो यानि आप 18 साल की बच्ची को पढ़ा रहे हैं तो मैं उस वत मुझे ऐसे लग रहा होता है कि जैसे मैं उसी किस आप चले जाते हैं आपके अंदर एक इनर्जी पावर आपको मैसूस हो रही होती है यह बड़ा बोरिंग है यह जो प्रिस्पल शिपीस मतलब यह के इसमें अकसर ही लोग आपसे डाला रहते हूं नाराज रहते हैं जितना भी आप कोशिश करें हैं सबको राजी रखने की कोशिच दो करती हूं मैं भी करती हूं लेकिन इसमें शाहिद हम रिखा नहीं बहाने रहे नहीं कि असलेंगे आपको आपे मेशा डिए रिस्पेक्ट चिचर देया है अच्छा जो तो साल कि अश्पाराइए धिक्शिछ पूरे हर्छ ज़िए कनराने कर ना पूरा एक सिस्टम को चलांगना इंचाया इदारे का हर चीज की अब दारी हो यहाँ इस्टूटन के मसाइल को भी देखना है ड़ड्याया समया इर्म एक ज़ारा है क्या तम तो आपको रात में आपकी ड्यूटी नहीं है आपका चोकीदार बैठा है लेकिन फिर भी आपका एक लिंक जो है वह उन चीज उड़ा रहता है तो आपके लॉल्स हैं आपके प्लांट्स हैं आपके पूल आपने एक चीज का खिया विए लेकिन देख रुड़ एठेक्शन जितनी बड़ी जिम्मादारी होगी उतने ही बड़े उसके मुश्किलात भी होगी और उतनी ही बड़ी रिक्वार्मेंट्स होगी और बड़ी जिम्मादारी के लिए आपने अपना दिल भी बढ़ा करना होता है बतलब यह कि आप जैसे चोटी-चोटी चीजों पर अन्व अब आपको यहां बैठके वो सब नहीं करने आपको जाहिरे के बड़ा एक बैलन्स रवहिया रखना पड़ता है टॉलरेंस पेशेंस अच्छा माश्रा बावी साल थीग फिल्ड वेच और कितना अर्सा पढ़ा है और कितना अर्सा थीग एपोस्ट को संभाले हुए दो साल ह अब आदेपना के एकनोर करना पहोंदे बहुं सारे चीजां को या अपने मिजाज को धीमा रखना पहोंदे कुछ या इस सिख्खा ताइम बिंग बहुत मेरा वो सीखने अगा अमल तो चलता रहता है तो बस सीखते जा रहे हैं हर लमा हर रोज आपको एक नया लेसन मिलता एक नया सबक अपसीखते हैं तो सीखने अमल तो जारी रहता है सही सही वहाँ कि अगिंग नवे इन में लोग आनल जिस में जोल द्यान जिन बहुत है एंतों कुछ पिक ँषकर है है वह है ना आलिका ३श्फक्शन जहें गिस अफुँ कर वह खुब से है फूब्तर कहा औ आइस नाइसे जवाव घंसा क्योंकि वक लिए जौब देना आ टॉरे शौक तरे घॉपीय जिया एबिट भदे रानन थे इसब को जाड़ना चाहसों ब्रिक्ट बार नाजरीन की ने बार नाज। वेलकम बैक नाजरेन, होज शाम दी, अक्साता को सवेल देरांगेच, और मैं चल सां विलकुल और गाल थी नहीं परिये, अन्जम कल्सूम सहिवाना लोग पुछ दिपाई हम थे केरे केरे चीजा हैं जिले बदलन थे, हैब इस दियाल करेने हैं, स्टुड लाइफ इस कि वे मैं बैक बैक बैंचर तो नहीं होती थी हमेशा आगे की सीट पर बैठना मुझे पसंद था और यह था कि वो एक डिसिप्लन होता है ना लाइफ में बहुत जादा डिसिप्लन बच्चे होते हैं बास टाइम से उठना है, टाइम से अपने सारे काम करने हैं, वक्त पे होमव तो उस तरह की चीज़ें नहीं थी, इन डिसिप्लन लाइफ होती थी कभी बहुत पढ़ लिया बैठने का बढ़ने का दौरा पढ़ा तो तीन तीन चार्चर दिन पढ़े जा रहे हैं नहीं पढ़ा तो पंदरा दिन किताब को हाथ ही नहीं लिगा हैं इस तरह का कुछ हिस आज कल तो यह आ गया ना जीपी का जमाना आ गया और बड़े इतने बचे नंबर ले रहे हैं समय नहीं आती के नंबर कैसे ले रहे हैं हम मतलब तब यू नहीं होता था लेकिन यह है के थूआउट फस्ट वियन रही हम यूनस्ट्री में भी पॉजिशन थी और मतलब अच अच्छा एक्टिविटीज में भी ठीक पढ़ने में भी अच्छा होते थे और फिर उसके बाद जो है वो अबिडियंट होते थे इस सबसे मुआ इन तूझ रिष्पेट्ट ते थे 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 अभी कि अपने नजरा दो और्के रहे हैं आप अब क्यों दो तूझ यह नहीं हैं अगहिं कि अपनी नजर आती पर फे पहले इमोशनल ऊशनल कि योज़ याद है कि आन इस हमारी इंग्रीश की ती बहुत मुझे पसंद थी और बड़ और इसम्बली के बाद मैंने ना किसी कोने में छुपके खड़े हो जाना कि यहां से बुजरेंगी और दोड़ के जाके ना मैंने उन्हें पूल जरूर देना है वो दे कि बस उसके बाद कोई कलिया है गुलाब है वो ने दे के फिर क्लास में पहुंच जाना तो मतलब यह कि इस तरह से वाकई और उन उस्तादों के साथ बड़ी मोहबत और बड़ा एक अटैच्मेंट होती थी और उस्ताद के लिए वो लड़ने बरने के लिए यहार हो जाते थे इचर सिर्फ खामोश हो जाए तो बच्चे स्टूड़न्स रोने लगजा थे और वो रोरे होते थे बच्चे के अटैच्मेट के साथ ही और तो जिए के साथ होना इस वेनी तक के रहते हैं और स्टूड़न्स को बहुत अच्छ पहले हैं लेकिन वह इमोशनल इसके इसकित करना वह जिन्दगी के मामला को पने टीचर के पास लेकर जाना उनसे बैठ के स्टूड़न्स को दे में आजिए से लोगों कुछ याद करने हैं, लेकिन आजिए स्टूटेंस, मेरा खालए टीचर्स को वह उगाड आद करने हैं नजए आसनी या पुछ तो पाता निए कभी वो फेवरिट है कभी वो फेवरिट उन्हें टीज़ पाता निए इस पता निए ज़ाल आज एक जद मुहबत बर्सा देना तू सावन आया है तेरे और मेरे मिलने का मौसम आया है मुहबत बर्सा देना तू सावन आया है सबसे चुपा के तुझे सीने से लगाना है प्यार में तेरे हद से गुजर जाना है इतना प्यार किसी पे पहली बार आया है मुहबत बर्सा देना तू सावन आया है तेरे और मेरे मिलने का मौसम आया है क्यूं हर तुझ दाई सही जाए ना क्यूं हर सुभा तू मेरी सांसों में समाए ना आ जाना तू मेरे पास दूंगा इतना प्यार मैं कितनी रात गुजारी है तेरे इंतजार ने कैसे बताओं जजबात ये मेरे मैंने फुद से भी ज्यादा तुझे चाहा है आज की रात न जाना तू सावन आया है तेरे और मेरे मिलने का मौसम आया है सबसे चुपा के तुझे सीन से लगाना है प्यार में तेरे हद से गुजर जाना है इतना प्यार किसी पे पहली बार आया है भीगे भीगे तेरे लब मुझसे कुछ कहते हैं दिल है खुश मेरा के खयाल एक जैसे हैं रोको ना भुद को यू सुनो दिल की बात को धल जाने तो शाम और आ जाने तो रात को कितना हसी ये लंहा है पिसमत से मैंने चुराया है सब कुछ छोड़के आना तू सावन आया है तेरे और मेरे मिलने का मौसम आया है सब से छुपा के तुझे सीने से लगाना है प्यार में तेरे हद से गुजर जाना है इतना प्यार किसी पे पहली बार आया है जबादस भी जबादस बहुत अच्छे है ना वाकिछ जबादस रहीं कितना अरसा थी गए जान देवे इस सीखना दो चल रहा है मेरा मुक्तलि उस्ताद है आलमगीर साभ हमारे टीचर है उनसे सीखता रहा हूं थोड़ा बहुत इस समझ नहीं थी मुझे समझ नहीं थी साला तक केवे में गासकता हूं साथ दोस्त थे अरे भई तुम तो अच्छा गाते हो फिर वो आईडीय जहन में आता था आधा था अरे हम गासकते हैं तो फिर उस्तादों से राप्ता करना और सूल में पार्स्पेट करना और पिर करते हैं जैसे आपने बच्पन की बात की तो यह वक्यी बच्पन से ही होता है यानि जो टैलेंट है वो नजर तो आ रहा होता है कही नहीं चुपावा होता है आपके अंदर और उसको डिस्कवर करने की जरूरत होती है वो फिर इसी तरह आपके दोस्त अभाब दाएं-बाए है कजोची बच्पनसे पता है। मैं अपके यहारान थी जरूर है भाग कि नर चुपन से बच्पन से मआझ आ है कुछ राग है में को समझ नहीं आगा. इस मेना अभी जो राहिल ने बोला हुख को बच्छ मन से शौक होता है या सोव में इतने सारे शौक होता है. बद इसल बात यह होती है क्या आपके एर्दगर्द के लोंग आपको इस खौब को परसू कि हमारे हाँ गाइड कैसे किया जाता है हमारे हाँ कंपेरिजन किया जाता है हमारे हाँ उसको जिस दर्जे पर है उस पर शाबाशी नहीं मलती है कि आप यहां हो तो आपके पास कुछ और होगा बहुत यकीनी तौर पर हम क्या करते हैं मिसाल के तौर पर आप यह आप कैसा ग पुरी दुनिया के अंदर एक वन फाइनेस्ट सेंसेशन है उसकी रीजन है कि कुछ भी था कुछ लोग उसको शाबाशी देने वाले भी थे उसके अब हमारा फोकस किस तरफ है आया के वो लोग जो हमें वापस खेंच रहे हैं तरफ लेकर जा रहे हैं या हमारे कैन्वस को ब अच्छ लोग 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 को कौपी करें अक्सर लोग माज़द इनल करेंदे भी पहा हैं बहुत अधा अधा तित्र और अधा बटेर आला हिसाब रहे हैं तरह किते हैं बीद फस्ति औरस्ट यॉर्सल्व रधा ने बीग सेकिन अप्श भी हो वो अपने आप में बह मैंने का I don't want a person जो एक बुक हुआ हम होता है मेरे बेटे के जहन के अंदर कुछ नई चीजों को सीखने के लिए space बाकी बचना चाहिए रादे देन आप उसको एक ऐसा बच्चा बना दो के जिसको सिर्फ किताब और किताब के बाहर कुछ भी नहीं पताओ मार्क शीट मैं पृपिंगतान हthere बано कि बीए ठीजों को सुनलना को साथ खाट हुआ है कि एक भली पुझे जो आप के वड्रौर नहीं हुए सथों कि व्र्लेर परकी में एक क्यों झाल मैं जाकए का ट हनका लोग को आपे किसे और कंश्हें की के साहर्आ कैं वहाना अप इक लोग का ए तरहा देखें वे उसके टालन्ट को डिग आूट करें कि वो किस में अच्साहिए चाहिए तो तो स्टार्ट झाला को एपारा करने को जड़े वाल्डा है वॉकम पैरिजन करें यहार फर्स्ट अगर मेरा पहला जागर दा वालिटा व्यह यह कॉन्सा है तों तो जाकर जहीं ह तुम एसे क्यों नहीं कर सकते हैं? रहा हूं, किन के साथ चलाओ, मेरा रास्ता किनके साथ था, मुझे पढ़ने वाले कौन थे, मुझे खिलाने वाले इंपोर्टन नहीं है, वो मुझे शेल्टर दे रहे हैं, मुझे घर दे रहा हैं हाँ, तरभियत के बैसिक नॉम्सarnt है कहां बैठना है, कैसे बैठना है, क्या खाना है, क्या पीना है, किसके सामने क्या बोलना है, यह इंपॉर्टन्ट है, बट कैसे बोलना है, वो मेरा टीचर मुझे सिखा रहा होगा, मेरे मैनर्स क्या है, वो मुझे मेरा टीचर सिखा रहा होगा, अब मैं अपने टीचर के पास आजरत के साथ यार मिसाल रेंगे खले ब्रेक लेंगे बस रही जादे है फिक छोटे है जो इनावे सारे मारास वेलकम बेक नाजरीन, खोश शाम देद, अक्सबता कुस अवेल दे रहांगे चार बेलकुल चल सो, बेलकुल रसा है अच्छे हम ताहिर वाले और मिना गुफ्तगो थी निरी पर यार मिसाल दे पर ब्रेक चादी पर हम ताहिर चलेंगे मिसाल के तरफ चलेंगे कुछ अचार आशा सो, अबड़िया है ताहिर अभी थी हाल है, आपि थी हाल है अभी है अभी थी हाल है अधि कहले पूइंट वियुटेंगे हैं गड़ा हम बात कर थेख, युटेचरह का हमारी जिंदगी के अंडर क्या रोल होता है एक शखस है मिस्थाह के तोर पर गिटार की लपडी काटता है एक दूसरा के शाहर जो गिटार पर stigrr नगाता है दोनों को बजाना नहीं आता है की शखस़ जो गिटार को सही तरीक क्या उन्हीं नहीं चानता है राइट, मैं मेकैनिक के पास जाओंगा, टाय शॉप के अपर जाओंगा, वो गाड़ी के टाय ठीक कर देगा, शायद उसको गाड़ी उस तरीके से चलाना नहीं आती होगी, अब दोनों लोग अलग अलग काम कर रहे हैं और दोनों लोगों का अलग अलग पैट्रिन है, जब यह इस क्षर्या प्रोजी है नियुक्ट बता का है। बनी को इसको इसको प्थर के पत्थर निकाल के लेकर आता है उसक को आजिए तराशने का अंदाज निही होता है। तराशने वाला जो होता है वो अलग ही होता है और उसका अपनी स्पेशलिटी के अगर उसको अबूर है तो यकीनी तोर पर वो उस एक पत्थर को हीरे में कनवर्ट करेगा तो टीचर का हमारी जिन्दगी में जो रोल है वो बिल्कुल ऐसा ही है कि उसको ये चाहिए कि सबसे पहला टीचर काम ही ये करे कि मैंने इस बच्चे को आने वाले वक्त में किस दरजे के उपर लेकर जाना है और इसके लिए मुझे इसको तराशना कैसे है कि टीचर के पास आज इतना टाइम है चाहली पिंताली स्टूडेंट्स ती क्लास है और उन्हें जाके और हर एक स्टूडेंट को दीजिए एक्वालिटी है जज़ करना या जाटना मुश्किल कम नहीं है अब मैं बहुत अच्छी बात बताता हूँ आपको टीचर की डिस्पॉनसिबिलिटी बहुत बड़ी है जींए हुए बड़ी बड़ी मुश्किला आती ही है हम अब जभी सनीपशमिलिटी बड़ी है जब कोई टीचर दिफरेंट इस्सीतूइश्ञा में आम नहीं अगर कोई शक्स ये कह देता है ये सीखनी सकता बच्छा तो मैं कहता हूँ आप सिखा नहीं सकते हो बहुत सिंपल बात है कि अगर एक बच्चे को दस दफाए एक ही बात समझाने की कोशिश कर रहे है तो आप slow learner है वो slow learner नहीं है क्यों कि आपको उसका pattern ही नहीं पता है प्लाटफरम पर पहनचना जुरूरी है उसके लिए उस पेटरन को लेना जुरूरी है जो मेरा अंडरस्टैंडिंग पैटरन है अगर मेरे से कोई सवाल करता है कायद आजम कहां पैदा हुए थे तो मैं क्या ये बोलूगा कि कायद आजम के वाले साब का नाम पूजा जिना या कायदे आजम 25 सेप्टेंबर को उन्होंने कहां पूछा है तो पैटरन अफ क्वेस्टेंडिंग सब का अलग होता है जैसे मेरे थमनेल अलग है ना मेरा पैटरन अफ अंडरस्टेंडिंग अलग है किसी भी टीचर को पहले ये सिखाना चाहिए कि आप में उसको समझाने का तरीका निकालने यानि टीचर में पहले ये डिसकोवर करना है कि कौन सा मेथड़ अडॉप करेंगा ये टीचिंग मेथड़ालजी असकी है तो समें बच्चे को सिखाना है जाले है कि तरा दे जहें देंदे स्टुडेंट्स नहीं होते हैं और कुछ लोग जो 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 ज सब लोग अपनी अपनी कापसिटी के अदर बहुत अच्छे हैं अगर मैं ये सोचने लगों के मैं सब को 21-22 चाले खुलने की कोशिश करता रहूंगा ना ताला एक खुलना है बाकी 24 खराब जाएंगे अब उसको सीखने के लिए उस पैटरन को चेंज कर लेंगे सब लोग अच्छा थोड़ी दिल पहले हम एक गिला कर रहे थे कि आज की जनरेशन उस तरह से उस्ताद को रिस्पेक्ट नहीं दे रही है उसकी रीजन भी यही है कि अगर माजी में देखें तो वो उस्ताद का जो तरीका होता था हम मुझे याद है हमारे दादे जी बताया करते थे कि काओं में अपने उस टीचर का नाम भी वो लिया करते थे कि रात में मास्टर नूर महमदा में बुला लिया करता था कि अपनी किताबें ले कि रात को मेर अब तो हमने टीचिन कों प्रोफेशन बना लिया हैं, हमने थो कुमाई खरीया बना लिया हैं, वहां पर अपना लेक्ट्र देने के बाद बाद्, ठीमने बादे प्रशिस हो अपर पड़ी आरिकोने के भी में सेंटर् सेंटर्स तिला हैं लूद मेरा कर Goldmancy कि यह क्लास हो प्रसुन कि हären लूद किना मेरी के टिरब मेरें कि यह वुकिया को हाद कि बना इदर हम जम्याद प्र वह सब्सक्रास के वह सब्सक्राइब के सबर्ट लूद कि जौने रहा कि के सब्सक्राइब टुरूद में 24. t Airlines अगर हम देंगे बच्चे को महसूस होगा कि यह उस्ताद मेरे साथ इतना सिंसियर है यह इतना कुछ कर रहा है तो खुद पर खुद आपकी वो रिलेशन्शिफ डिवाला जादा जहीं बच्चे ज्वें डिविजिन है वहुँ ज्यादा जहीन इन इन अदर सेक्षिन फुला यह उस्ताद मैं भाकाईदा कालेशने लिविजिन के साथ इंडिफिकेशन लेवल पर हम बात करें जब किसी के साथ आइडिन्टिटी जुड चुड चुकी है ना हमने उसकी इंडिन्टिटी बना धिए इसी सेक्षिन है तो फिर आप सोच ही ना कि वो बढ़ना चाहे आइडेंटिफिकेशन उसके जुड़ गई मैं अपने टीचर है इमरान साब मुझे आज तब कहते हैं emotional attachment with information long term memory में convert होता है it's been 2004 मेरा chemistry के टेस्ट के अंदर 13 marks out of 100 13 जिसके भी 50% से कमते सब को सजा मिलनी थी मेरे टीचर है इमरान साब बहुत लंबी उमर दे और शुकर यह हुआ है मुझे पर उसके बाद एक मौका ऐसा भी आए जब मेरे टीचर और इस वक तक्रीवान 19 टीचर्स हैं मेरे जो मेरे टीचर्स मेरे टीचर्स में आए हैं और सामने बैठे हैं उनसे सीखी भी बाते वापे उनको बता रहे थे तो उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा 50% से नीचे वाले स्टूडंस को पनिश्मेंट थी लेकिन उनने मुझे नहीं बिलाया साइट पर इठाय क्या हुआ था तो उन्हेंने पूछा थी मैने का सब मैं मैंने तैयारी नहीं किया कि अर्दध चल् KAR करके आना तो नहीं तो नहीं है दाया तुष कर चार मैं कि अन doen आप एल ? He presented लूर चाह कि याद करके आना कोई और बात प्र बात नहीं मेरे अबबात च्थर만 до wären घमेरे भाइ नहीं को भी कॉल करके कह सकते थे किसके टेस में मार्क सितने हैं और नहीं कोई बात नहीं अगले दिन में पूरी रात रेट के उस पूरे चार चेप्टर्स को रहे रखा लगाया और अगले दिन में जब गया तो मेरे 93 मार्क साहिए और वो पेपर वेरे पास आज भी मौझूद है सेव करके रखाव है कि this is what condolence is all about हम जब किसी को emotionally treat करते हैं किसी student को उसको इस पात का एहसास दिलाते हैं कि yes I am right here for you it's okay L Где ओनों में आपके लिए हूंँ और मैं आपको गाई करूंगा your family stylehd कर सकते हो अगर तुसरे डॉल आपरे student अक कुछ चार फो इंदे हैंन पे जैसा याके से ப कर सब्सरेंटिश आठेम वेल्कम बैक नाजरीन खुश शामदीत असटा कुस्वेल रांगेच और जी बिलकल रही जफर वले चल्सु और इनकल गीट सुरना चासूं और मजीद रंग विले स्वापर प्रोग्राम कुछी वेलकल जी रही गीट सुरना चासूं क्या है शिर्ग वा नहीं, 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 तेरे बिना जिन्दगी दिलेकि, जिन्दगी तो नहीं, जिन्दगी नहीं, जिन्दगी नहीं, जिन्दगी नहीं, तैरे बेना जिन्दगी से शिवाद तो नहीं काश ऐसा हो तेरे कदमों से चुनके मंजिल चले और कहीं दूर कहीं अगर साथ हो मंजिलों की कहीं तो नहीं तेरे बिना जिन्दगी से शिकवा तो नहीं शिकवा नहीं शिकवा नहीं शिकवा नहीं जी में आता है तेरे दामन में सर चुपा के हम भी रोते रहे रोते रहे जी में आता है तेरे दामन में सर चुपा के हम रोते रहे रोते रहे तेरी दी आतमे आसों की नहीं तो नहीं तेरे बिना जिन्दगी से कोई शिकवा तो नहीं शिकवा नहीं शिकवा नहीं शिकवा नहीं तेरे बिना जिन्दगी दिन्दगी दिन्दगी तो नहीं शिकवा नहीं शिकवा नहीं जबरदस वे जबरदस वे जबरदस अचा रोते रहें रोते रहें वैसे एक सर लोगा ने जिन्दगी वह हों और थे रोते धोते जिन्दगी है यह जिए क्या है? यह वही होता है जब इनसान D-Level नहीं करता है है और यह तब ऐसा ही होता है एक बड़ी इंपॉर्टन बात है आपके शुरू में बात कही थी कि हम किस तरीके से अपने माइंड की मैमरी को शार्प कर सकते हैं नई चीजे कैसे सीख सकते हैं तो हमारा दिमाग जो है वो डिफरेंट इंफरमेशन्स डिफरेंट इमोशन्स औ आपके हैं अगल में सकते हैं चारों लोगा स्मयरे चाहिता है ने हदो पर देर नहीं पर थाझा व्यों हतोत किस्मत को को सुना जड़ी कुछ चीज सा कुछ जनर डेखर को मिल दिया अकसर लोग सारे किस्मत नहीं है काश हो दा काश में कोई चीज मेल वें दी काश में देना लिए क्यों होता है शुरू पता कहा से होता है कि मैं आपको बार-बार मैं क्यों बात कर रहा हूं माइंड सेंस की उसकी बज़े ये कि जिन्दगी सारी आहाता यहीं पर है हम जब जब किसी भी इस तरह के बैड एक्सपीरियंस से गुजरते हैं तो किसी से शेयर नहीं करते हैं और फिर अगर कर भी लेते हैं तो किसी घलत बिलकुल इसी तरह है जैसे अगर मुझे बुखार है तो मैं दवाई लेने कहा जाओंगा डॉक्टर के पस या नाई के पस जाओंगा तो मुझे किस से डिसकस करना है जो अपने काम का एक्सपर्ट है हमारे पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ है पिछले सिर्फ पाकिस्तान बहुत सारे मुलकों में हमारे नेबर कंट्रीज के अंदर भी यह होता है कि हम जहनी बिमारी तकलीफ को तकलीफ नहीं मानते हैं जिस तरह बुखार को बुखार माना जाता है तकलीफ माना जाता है हम कभी नहीं सोचते हैं कि अगर कोई बंदा अपने जिंदगी के अंदर स वो डिप्रेशन या इंग्जाइटी का पेशन्ट हो गया है तो उसको पेशन्ट कहा जाए कोई बंदा एकसेप्ट भी नहीं कर रहा होता है तो अभी हमें करना ये है कि हम इस बात की अवेरनेस एक करें कि अगर कोई शख्स डी लर्निंग के फ्रॉसस से गुजरना चाहता है उसको एक स्पेसिफिक बंदे के साथ डिसकस करना चाहिए तो मनफी सोचन तो कि वे चुटकारा हाति किता वन सब्सक्राइब क्यों असा हर वर्ट है कि गाल को रेपीट करें एंग खुदकिलामी करें एंग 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 तनकीद करेंए और खुदकू बुरा भला आदें है कि वें इन आदाद को छुटकारा पाया वन सकतें ब्रेक देपाद में वेल्कम बेक नाजीन खुश्याम देदाक्स तो को सब्सक्राइब देना कि दूबारह एक दफ़ा और जनाब गाल थिंदी पर मैंचासा कि बड़े मज़ेदी गाल ब्रेकज करेंदे प्यासे और मैं गुम् क बड़े पक्वाँ दे लाज़ें नाजब आधीन व एक तक दॉण है जैने मेल हजरात द नहीं तिते हैं और की ने रकदे पोयदी पेहम ते थाMy Girl kop SteTT पंदे भाटी मेर मेरी दादी में रिखा बखादेater उने पसंद था अज़न आड़े घानी के हिसाब से तो सित तेंशन दा शिकार हैं पे या शिक्वे या शिकायता करें दे नजर आने किसमद दा रोगना क्यों रोगने नजर आने थे और इने आगे तो दिमाख सलाहिया जड़ियों और डाउन थीं दी है जो सब भुलकर थी हुए तो अको चीजा भुरना शुरू थी हुए हैं इसमें उस्शूरू हम कहां से करते हैं रब तहला की दाट जो है इसने एनसान बनाया है उन्हीं ने एक किताब भेजिए इसम कराने पाक के उन्दर ने एक लाइन है लाइन शकरतुम लाजीदन कुम वाइन कफरतुम मिन्ना अजाबी लशदीद शुक्र करोगे ना तो बढ़ा द और हमने हमेशा क्या क करते हैं गरने बाप गारी सायए हिटा है यह जो कितनी गर्मी है चिकायत कर रहे होते हैं रह जो डोल। किसी भ बच्चे को और मेंगी? तो ज़ु नहीं ठैने नहीं हो प्रे isolate कि है अपनी लाइफ के अनदर मैं यह कहता था कि जब भी मैं किसी भी चीज की शिकायत करूंगा ना तो मैं उसका फाइन दोंगा उपकेट से वह पचास रुपए हो सवर पे हो कुछ भी हो financially मुझे होना चाहिए अगर मैं किसी चीज के बारे में शिकायत करता हूं शिकायत से शिक्वा शुरू होता है और शिक्वे से इनसान नाशुक्री तक पहुंचता है हम कैसे अपने बच्चों को सिखा रहे होते हैं तुमने सही कपड़े क्यों नहीं पहने रादर देन सेंग यार अच्छे दूसे कपड़े पहनते हैं तुम्हारा जूता इतना गंदा क्यों है गंदे जूते लेकि अंदर नहीं आरा है यह सब चीजें शिकायत से शुरू होती हैं हम उसको टीच नहीं कर रहे होते हैं हम उसको उसके किये की वह बता रहे होते हैं जैसे बिल्कुल ऐसे ही है लैंग्विश पैटरिंस के कहीं लिखा वाओ ना कुडा फैकना मनाया तो वहां के च्रा पैचरे का धेर होता है जहां लिखा हुता है शफाईनेस में मानें तो कोई अधना दर्जे का भी कोई मेरी तरह का भी म utanमान होगा न तो वह बहुर्भ के कर गाई है हम क्या करते हैं अपने बच्चों को नाशुक्री सिखाते हैं कोई चीज देते हैं उनसे कभी नहीं बोलते हैं कि बैटा थाइंक्यू बोलें यह लर्निंग के पैट्रेंट थे हैं कैमरे की आख आपको देख रही है हुआ है मैंजिया रड़ UP अगाँ सिखाते हैं क्या मैंनेमा बनियुक्त वैरा थे नंचाते हैं हम जिस पॉइंट पर बात करें नेगेटिव थार्ट्स, शिकायात, शिक्वे, इस वज़े से हमारा माइंड कहां तक पहुंचता है। मुझे एक बात पता है कि किसी इनसान की जिंदगी के अंदर जो होता है, उसके ओपर बच्चे को शुकर अदा करना सिखाया जाए। तो वो अपनी जिंदगी के अंदर हर उस चीज के ओपर शुकर अदा करेगा जो उसके पर महजूद है। अगर उस बच्चे को यह दिखाए, ये नहीं है यह नहीं है, पाकिस्तान में साफ़ा ही नहीं है, यहाँ पे कचरा बहुत है, यहाँ ट्राफिक बहुत है, यहाँ होन बहुत बजाते हैं, यह डिसकस हो रहा होगा न, तो अपनी पूरी जिन्दगी के अंदर उसी हर चीज़ के फुकदान को डिसकस करेगा और वो शिकवे और शिकायत और फिर नाशुक्री तक पहुंचेगा तूसी बात क्या है हम जब किसी खेती बड़ी आप किसी सड़क से गुजर रहे हो ना किसी खेत के दर्मयान से तो आप आम तोर पर देखते हैं सड़क के साथ खुदरो कर रहा होता है हमारे हां नेगिटिव थॉट्स कहा से जनन लेती हैं जब हम पॉजटिव थॉट्स सोचते नहीं है तो । इस जमीन के ओपर काम नहीं होता है हमाया दिमाग है MT-D evil workshop हम खाली नेंगले कर बैठे होते हैं जब हम पॉजटिव थॉचों को पिन अपने के गार दोस्त बनाना च्छा है जिन पर मैं डॉमिन्ट कर सकूँ एक बड़ी कमाल की लाइन किसी ने कही थी इन कुछी क्वूटेशन हैं, इसे एक मुझे हमेशा याद रही है, अगर आपको अपने आपसे बड़ा होने के लिए अपने बड़ों के साथ बैठना पड़ा और इसी बज़े से हम ऐसे दोस्त बनाते हैं नेगेटिव थौट्स कहां से आती हैं जब उनका एंपटी माइंड होता है वो सोच नहीं सकते हैं किसी भी चीज को इस कप को इस्तमाल करना चोड़ दें कुछ हरसे के बाद यह खत्म हो जाए खराब हो जाएगा यह डिली धुलता रहे शायद अगले दस साल तक यह साफ रहेगा अब दिमाग इसी तरह कि इसके उपर वरकिंग खत्म कर देंगे यह ना कारा हो ना शुड़ा यह सोहबत का असर या गुड कंपनी जो है वो यही चीज है ना हमारा दीन भी उसके बात करता है कि अगर आप अतर फुरोष के पास पूल बेचने वाले के पास बैठोगे तो आप वहां से फूल ना भी खरीदो आपके कपड़ों में खुश्बू आएगी आप उसका एक चिक अचैजब जाएगा कैसा अंजम को सुम् तुसा तो माशाला है प्रिंसिपल हो और उसा थी कि ज़रे जिले ज़्य ज़े जिवारी हो बहुंने में पो इस्टावरी ज़िवारी थकावत किया ची रूठीन कि आ तो मिरे खाले इस सीट पर आपके बढ़ते हैं जयता बं है क्वापिन है खाहिर है अपका घर आपकी फैमिली आपकी हॉचीज़ं तो मतासिर होते है ठीक है अगर घर। जलसमीच करेने ह। अवासमे खी जाना का प्रिंस्पल भी जाब ही आप Izनавайया अच्छा नते हैं कि अच्छा था ने परफेशन उचासा यह होई जा तो इसा नहीं जा था हमारे हाँ जैसे वह आम एक कॉंसेट था अभी भी काफियत तक है के हमने इसको डेरे पेरेंट्स की खाइश थी कि अन्होंने मुझे डॉक्टर बनाना था अच्छा ठीक है मैं इस तरफ एकसीडेंटल तोर पे आगई एफसी की एफसी में मार्क्स काम आए तो उसके बाद फिर बीए में एडमिशन ले लिया और मैंने बताया ना कि शुरू से वह थोड़ा से शौक था लिटरेचर स्पीचेज और इस तरह की एक्टिविटीज तो कहीं मेरे अंदर उर्दू लिटरेचर की जो एक थी ना चीज वो कहीं चुपी वी थी और उर्दू की टीचर होती थी थी मारी मैडम राश्डा सेयदा अल्ला ताला उने जननत में जगा ते बड़ी नाइस फातून थी आचा वो मैं आपको वाक्या सुनाओंगे माललब य होना भी थोड़ा सा मुश्किल हो रहा होता है समझ नहीं आ रही होती कि अब मैं क्या पड़ू है अच्छा पुलिटिकल साइंस की टीचर मेरी बड़ी फेवरिट थी उन्होंने मुझे ना रिडिंग हैबिट मेरे अंदर बड़ी डिवेलप की अकसर कहती थी थी कि इसके अभी आप कुछ पढ़ा करें मुझे याद है थर्डियर में जब जाके हम दाखिल हुए उन्होंने सबसे पहले कुदरतुल्ला शहाब का शहाब नामा हमें बताया कि ये आपने पढ़ना है अगर आप ये पढ़ेंगी ना आपको ये कॉंस्टिउशन याद करने की ज़ु खुद आप तर्तीब से आपको याद होता जाएगा कि हमारा पहला मिनिस्टर कौन था गुबर्नल जरनल कौन बना उसके बाद को नाया यह आप पढ़ेंगी और मैंने उसको पढ़ना शुरू किया तो बस वह ऐसे था कि उसको पढ़ती ही चली गई वह इतना इंट्रस्ट टीक्रैंग करना थी तो उर्दू की जो टीचर थी उन्होंने जाहर 에서र एंडू लिट्रेचर के बचों को कहा के मेरी ऍलास टीच मुझे लग रहा था कि मैं इस जाधा यह कर SAKTी मैं मुझे क्यों नहीं करिया पार रहा है एभाखरए पहल हुआ है तो जाती ही ना मुझे जबर्दस तरीके से डांट पड़ी, मैंने का स्वामनी को मैडम, पीछे हो के खड़ी हो जो, अच्छा मैं थोड़ा सा ना मुझे लगा कि मैं कर तो सकती हूं मैडम मुझे इस तरह से, अच्छा बारहल उन्होंने का नहीं, उर्दू लिट्रेचर की जाती होगी, आप वैसे जो है वो पार्टिस्पेट कर लें, अब मेरे लिए थोड़ा सा चैलेंज होगी, अच्छा बार सूनना चाहसो माज़दे ना, ब्रेक तो त्यारेंगे जाए लिए आप ते ब्रेक बड़ी ज़दी हा लाए लिए आप ब्रेक दे नाजरीन की तहीं चैलेंज रह गया भई, अन्जम को सौन तोहरा चैलेंज रह गया, उसके बाद ये हुआ कि मैने पुलिटिकल साइस छोड़ दी अच्छा और मैं अर्दू लिट्रेचर में आदी है, ठीक है, और बस उसमें ये था कि बाहराल फिर दो साल मैं उनकी बड़ी फेवरिट रही पहुं सीखा, उसमें ये यूं समझ लें कि जैसे आप वो कहते हैं ने कोई बढ़कावा पंची होता है, और वो अपनी मन्जिल की तलाश में कि कभी इस सब्जेक्ट को थोड़ा सा टेस्ट किया, कभी आप उसमें गए, मेरा ख्याल है कि फिर मैं अपनी सही मन्जिल की तर और फिर फेवरिट भी बन गए, मैं उनकी और वो मेरी फेवरिट बन गए, अच्छा और फिर आगे बैड़ लग किये हुई कि जब मेरा रिजल्ट आया भी एका, तो मैं कॉलेज में फस्ट आई, और उर्दू लिट्रेचर में मेरे सबसे ज़्यादा मार्स थे, जब मैं बताने के लिए छुटियों के बाद गई तो मुझे पता चला कि मैडम राश्टारी डेथ होगी, वहलब यह कि मुझे आज तक भी याद है कि मैं बड़े उससे गई कि मैं मिलूंगी और बताऊंगी और बड़ा खुश होंगी, तो लेकिन मेरी उनसे वो आखरी मुलाकात शायद वो गई आज उनने हमी जनना था जरनी ऑगल कर दम हैं जी रहीड़ा चले सब्सक्क्राइब पहुश वैड़ने कि बिल्का जनना था ज़ना कर दो आज स्वीड़ने मिलूंगी अगले कि जननना था इंगर झालशा चले सूंगी, यह उनना जलत अर छएग्स, शॉं दहलीज पर मेरे दिल की जो रखे है तू ने तुझा तेरे नाम पर मेरी जिन्दगी लिख दी मेरे हम दौं असिखा मैंने जीना जीना कैसे जीना असिखा मैंने जीना मेरे हम दौं ना सिखा कभी जीना जीना कैसे जीना ना सिखा जीना तेरे बिना हम दौं देहलीज पे मेरे दिल की जो रखे है तू लिख दू तेरे नाम पे मेरे जिद्धी लिख दी मेरे हूं दूंब नसीखा मैने जीना जीना कैसे जीना आसीखा मैने जीना मेरे हूं दूंब नसीखा कभी जीना जीना कैसे जीना नसीखा जीना तेरे बिना हूं दूंब सची से इन ये तारिफे दिल से जुमने करी है सची से हैं ये तारिफे दिल से जो मैंने करी है जो तुम मिला तो सजी है दुनिया मेरी हुं दो आसमा मिला जमी को मेरी आदे आदे पुरे है हुं तेरे नाम पे मेरी जिन्दगी लिख दी मेरे हुं दो हसीखा मैने जीना जीना कैसे जीना हसीखा मैने जीना मेरे हुं दो न सीखा कभी जीना जीना कैसे जीना न सीखा जीना तेरे जीना वाजीवाज जवादस्ते जवादस्ता हिर तो समी नजम सुनाओने है मैंने नजम सुनाओने है हाँ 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 करो वाके ताहिरी नजम सुनाओने है काफी एर से पहले मैंने लिखी थी एक बड़ी मुद्दके बाद उसने समंदर को किया है बंद कूजे में मेरे सारे सवालों को सुना चुप बैठके उसने वो मेरी मुझतरिब हस्थी के सारे पहलूँओं पर मेरे उसे सभी शिक्वे गिले जब मैं सुना बैठा मेरी वो सारी तकलीफें जो उसकी जात से मनसूब थी उसको बता बैठा बहुत खामोश नजरों से मुझे वो टिक-टिकी बांधे लगी तकने वो मेरी इस तरह भी कैफियत को देखकर बिलाखिर उस बला की खामशी को तोड़ कर कुछ सोच कर मतसे हुई गोया कहा उसने सुनो ताहिर मेरा कल भी तुम ही तुम थे मेरा अब भी तुम ही तुम हो ये वादा है मेरा तुम से के जब तक सांस बाकी है मेरा सब कुछ तुम ही तुम हो काफी कुछ लिखा है लेकिन कुछ ऐसी नजमे होती है जो यकीन ऐसे ही कह दी जाती है यह किसी के महबद में नहीं गई थी यह यह जिसके लिए प्लान नहीं करता है ना बंदा बग़र प्लान ही यह जिए आपने अपने फिलिंग को एक्सप्रेस करना है और वो कुछ बाते ऐसी होती हैं जो इनसान कह देता है और बस उसके अंदर अलफाज का चुनाओ ऐसा हो उसका तरीका और उसका उसलूब बंदा पहले सेट कर ले तो चेक अच्छा ताहिर एक सवाल वी जहना चांदा पर क्या आपड़े जोड़े एक्स असाग्स मुहपत ज जब क्ब्रू ते लिए सेखें कर तो बहुत बाता है और यहां है तो ज़ा पर पिछली बात बताने की वजह से नहीं साइल होते हैं और उसके बाद फिर वो और पर वों उसमें अगे बाद चले जाते हैं कि जब इनसान एक दूसरे के लिए एक शफाफ आईना हो जाता है ते एंसहसाने को अपनी सूरत साफ नजर आने लगतिती है. तो बहुत सारी केसिस में बिल्कों बता देना चाहिए। बहुत सारी केसिस में जरूरी नहीं है डिसकस्िक एने नट लेती हैं यह आपजर्ब करेने हैं जैसे बेहनते हैं खवतीन ना तर शोन को मिल देते हैं कि मार्द हजरात अक्सर ही डास्टिनन थे कि सारे फ्लाँ फेर हन फ्लाँ फेर हन यूद टाइम या जवानी टाइम या शादी को पहले हन अचा हूँ मस्ट है आपड़े बेगम को जरूरे से ने क्या करने या ठीक है ना अचा खातून पहले ते शोन के गुस्सा थिंद्यों सी आग बगोला थी ने बाद नॉर्मल थी कि हथियार कहीं से गुम्शुदा निकलता है और अचा तो यह करते हैं तो बंदा खामोश हो जाता है लेकिन खातून दे मामिच कुछ उलट है उससे भी पूछा जाता है लेकिन बड़ा दिल कहनी होना माध था जाता है इदी क्या रीजन है हम सॉरी बिंग मुस्लिम अगर हम अपने आपको सही मुसल्मान बना लेना तो यह सब चीजें खत्म हो जाता है हम चुके ऐसे ओरत को तो एक माना ही ऐसा जाता है कि नहीं हो ही नहीं सकता अगर इससे कोई कुछाई हो गई तो क्यों हो गई या इससे इसको कैसे हो सकता है ऐसा तो लाइक मैं मिसाल से एक ब उस औरत की किसी के साथ शादी हो गई और उस मर्द की जिस औरत के साथ फीलिंग पैदा हुई थी उसकी शादी मेरे साथ हो गई अगर आप एक मर्द होने के नाते किसी औरत से ही महबत का इजहार करेंगे ना हो सकता है वही और और किसी के मन में कोई बात आती है, हो सकता है वह आपकी पहन हो इस के अंदर सोचना सही और गलत, रब तला ने सब को बताया है, वो मर्द के लिए भी उतना उही गलत है, कसी और जिए लिए उतना ही गलत है, और सही जिता अभर के लिए सही है, उतना ही ज़्र से है. है तो हम अगर किसी मर्द को ही हुए नजरे घृतासे रहु वाभाप भी करते हैं यह पुछो को मर्स के एक बेटी जो होती है वो कभी गाना भी सुन ले बैठके तो उसके ओपर बहुत सारी बाते हो रही होती हैं कि लए तुम ऐसा कैसे कर सकते हो तो मुझे ये लगता है कि एकुल राइट्स हैं यहां पर हुकुक अलबाद की डिसकस होते हैं जब हम बात करते हैं ना इसलाम की ना जोड़ पर छोटे हैं पर ब्रेक जोड़ते हैं आज रहा हैं यह दो फिसके नाजरें कंगे को शाम देशिता को सवेल रांगे अचा था चैनिकल एड़ करें शूओ किसार प्रिंस पल्गोविंगर्वाट्स कोलेज औफ टेक्नलोजी आवेचिन थे अन्यंगा सूम हैं रुजहान कुछ घटदा वेंदे या वददा पे कुछ आकोई डिसेसों बच्चीयां वाले क्या है कुछ डिसेसों टेक्निकल एडुकेशन जाहिरे के इसमें थोड़ा सा स्किल इंवॉल्व होता है जब हम टेक्निकल एडुकेशन की बात करते हैं इस एडुकेशन में आप साथ बचे को स्किल दे रहे होते हैं और जाहर है कि आप उसको अर्निंग हैंड बना रहे हैं आपको उसको इसकाबिल बना रहे हैं कि वो अपने पाउं पे खड़ा हो जाता है बच्चा हमारा जहां तक मेरे कॉलिज में दो टेक्नालोजी इस खास तोर पे चल रही है एक फ समझें के तीन साल का ये डिपलोमा और तीन साल में बचे बहुत अच्छे फैशन डिजाइनर बन के निकलती हैं इंटरमीडियेट के इक्वल है इसके बाद बचियां किसी युनिवर्स्टी में किसी बीएस प्रोग्राम में जाना चाहें वहां एडमिशन ले सकती हैं तीन साला डिपलोमे में बेसिक चीजें वसीफ जाती हैं बाद बची जो हम टैलन्ट की बात कर रहे थे जिसमें सलाहियत होती है वह बची उन तीन सालों में इतनी ग्रूम हो जाती है कि वह अपनी बनाईवी चीजें बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट बनाती हैं य मेरी याद है कि अभी 2012 में एक बच्ची मारे पास पढ़की गई वो लौहर में किसी ड्रैंड में जॉब कर रही है और बहुत अच्छा बता रही थी के 80 प्लस वो सेलरी लेगी है और उसके इलावा मदब बड़ा काम कर रही है और उसके यह एजुकेशन ऐसे आम आप सिंपल जनल एजुकेशन में जाते हैं एफ़े करने के बाद मैंने बताया ना कि इंटरमीडियेट के एकुल है एफ़े करने के बाद मैं नहीं समझती कि एक बची किस तरफ जाएगी जब तक वह मास्टर्स नहीं कर लेती या यह ऐसी डिग्री है कि इसके फॉरन बाद आप कही न उसके बाद डिस्टिक लेवल पर हमने डिस्टिक प्लेस्मेंट ऑफिसर है गुरा एक विंग जो इस पर काम कर रहा है उसके लिए वो खुद विकैंसिस तलाश करते हैं बचे ने कैसे सीवी बनानी है कैसे उसने जॉब के लिए अपलाई करना पूरा प्रोसीजर उने समझ इंडस्टि में चले जाते हैं एक चीज़ में आकर प्रक्टिकल हो जाता है एक यह चीज़ दूसरी चीज़ यह है कि हमारे इदारों के अंदर बड़े-बड़े स्कूल कॉल जीज भी हैं लेकिन वहां पर कंसेंटेंसी के कोई चीज सहूलत महुजुद नहीं है बच्चे क इसको इस फिल्ड में जाना चाहिए पूरी गाइड़ेंस देनी चाहिए कि कुछ बच्चे इसे होते हैं जो टेक्निकल फिल्मे जाते हैं कुछ जो किसी कंदर वकील बने की अबड़ेटी होती है कि बिजनिसमेन बनना पसंद करता है तो बच्चों को उनके जहनी सदाथ के मताबिक उनको रास्ता दिखाया जाए कि बड़ा काम किया यह जो मैं आपको प्लेस्मेंट का बता रही है इससे पहले यह प्रैक्टिस नहीं थी अब पिछले 5-6 साल से दूसरा डिप्लोमा हमारे पास इलेक्ट्रोनिक्स डिये इलेक्ट्रोनिक्स असूसियेट इंजिनिर जाए इंजिनिरिंग इलेक्ट्रोनिक्स बैट्रोनिक्स डाइख अब पिछले साल अब ऐसा विल्ड है कि इसमें बच्छे एक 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 एफसी लेवल तक अब जो तो Associate Engineering Electronics that is equal to FSC, उसके बाद आप BSE करना चाते हैं, BSE में जे ले जाएं, किसी और Engineering University में जाना चाते हैं, तो वहां पे इनके लिए मक्सूद सीटे होती हैं, ने वो ठीक है, वो चीजें, किस का हाल पिर आप कहेंगे, कौन सा सब्जेक्ट ऐसा है, इस Saturation हर जगा पे मौझू आप अपनी बुटीक बना सेते हैं, आप अपना कुछ भी नहीं, मैं सीधे लफजों में एक बात करती हूं कि आज एक दर्मयाना सा टेलर भी 500 रुपया तो सिलाही लेता है, एक दिन में आप दो सूट अगर स्टिच करते हैं, तो मुझे बताएं, थाउजन रुपीज पर बस मैं अपने इदारे के वाले से बच्चों को बताऊंगी कि टेक्निकल एजुकेशन जो है, आप अपने पाउं पे खड़े होने के लिए, जैसे हमारे अबादी में एक मेन हिस्सा जो है वो औरतों का है, खवतीन का है, तो आप अपने टेक्निकल एजुकेशन को सीख के, आप अपने पाउं पे खड़ी हो सकती है, अपनी फैमिली की कफालत कर सकती है, अपने घर को स्कूर्ट कर सकती है, तो इस तरफ जरूर बच्चीयों को आना चाहिए, हमारे अधारे में आएं, वहां पर एड्मिशन लें, और इस फील्ड को आगे लेकर आप उपूचेशन कि आने वाले वक्त में लोग आपको याद रखें, जिन्देगी सफ यह यहां अची चाहिए डूड़ने के यहाद रखुएर यहां ये को जो गहते हैं जिल्से को आएं आज अप उप स्वेरख में पर एफ सिर्फ गारे मीराम लोगा हाँई है, तो इस आज अप पर इस ए वैंक जिना भाबाब, वहाँ शुक्रत ताश्रीफ घहनु के, सनर रहील, जफरहन, रहील ताराय, भाबब वहाँ शुक्रत ताश्रीफ घहनु के, रहील क्या आज आगसी डेखना लगू, क्या tam rasa है जरीज? जी, एज एजुकेटर, मैं स्टुडेंट्स को भी कुछ देना चाहूंगा, कि क्रिएटिव पन अपनाएं, क्रिएटिवनेस की तरफ आएं, और तखलीकी पॉइंट अप्यू से हर्चीज को देखें, दुसरा, जनरली मैं कहना चाहूंगा, कि खाब देखना चोड़ें, मैं आसर कामास ते कोशिश ही बाँ जुरे बाँ बाँ शुक्रिया, रहील हम सादाल लास्ट तरफ गीज सोनना चाहसूंगा, यह मेरा खुद का रिकॉर्डिड है, और खुद मैंने इसको लिखा और खुदी इसको ट्यून किया, हमारे टीचर है, नाई मुलसन बबलु कैसा है? तू है मेरी दिल गुबाब, तू है मेरी जान जान तू है मेरी दिल गुबाब, तू है मेरी जान जान तू ही मेरी जिन्दगी, तू ही को है है खुशी, तुझ ही से मैं हूँ जिया तू है मेरी दिल गुबाब, तू है मेरी जान जान दिल नशी ओ नाजले तू मेरी है लगन आस है ये प्यास है बन मेरा तू जीवन पास मेरे तू आ धड़कनों में समा आखों मेरे सपने तेरे पोटों पे नग में तेरे दिल की है तू का बन तू ही मेरा प्यार तू है मेरी दिल गुपा तू है मेरी जान जा परिसात में भी गिरात में ज़रे में अव्यां गरता की प्यांश्wn मेरा तन बदन तू ही हो बस बाहों में ना हो कोई मिरसंग ओ जवानी तेरी बस दिवानी मेरी बोश में ना रहे जिन्दगानी मेरी मौफिजा में बहारे मुस्कुराएं गुन गुनाएं जीवन में करा तुझ ही से हर मेरे यार तू है मेरी दिल गुबा तू है मेरी जान जान तू ही मेरी जिन्दगी तू ही तो है हर पुशी तुझ ही से महूं जिया तू है मेरी दिल गुबा तू है मेरी जान जान